हेलो एवरिवन जैसा कि आपको स्क्रीन पल दिखाई दे रहा है आज हम किस के बारे में पढ़ेंगे पैसों के बारे में रुप्यों के बारे में और ये देखें मेरे पास कितने सारे नोट्स हैं और इनके साथ मेरे पास हैं इतने सारे सिक्के भी तो चलिए इनके बारे में ह हम आज पढ़ते हैं तो ये लेखें प्यारे बच्चों मेरे पास ये हैं इतने सारे 10 के नौट और ये हैं 20 के नौट ये हैं 50 के नौट और ये हैं मेरे पास 100 के नौट इनके साथ साथ मेरे पास कुछे सिक्के भी हैं जिनके उपल देखिए एक, दो, और ये पाँच का सिक्का अब हमें इन नोटों का पता कैसे चलता है कि ये कितने का है, इनकी क्या कीमत है तो देखिए, चाहे नोट है या सिक्का है, उनके उपर हरे की कीमत लिखी हुई है यह देखिए जैसे यह नोट है तो इसके उपर लिखा हुआ है 10 और यहाँ पर शब्दों में भी यहाँ हिंदी में 10 रुपे और यहाँ पर 10 रुपीज लिखा हुआ है ऐसे ही आगे है यह नोट है अब देखे इस पर 20 लिखा हुआ है अंकों में लिखा हुआ है यह हिंदी म और यहां पर English में लिखा हुआ है ऐसे ही अगर आप coins देखेंगे तो यहां पर देखिए लिखा हुआ है पाँच और उपर लिखा हुआ है रुपे पाँच रुपे इसकी कीमत क्या है पाँच रुपे एसे ही यह देखिए यह वाला सिक्हा है इसमें लिखा हूँ है δो और यहां पर जो हाद चपा गवा है उसके भी कितनी उगलीया है दो और नीचे लिखा हुआ है रुपे और इंग्लीश में है रुपीज, दो रुपे यह देखिए अब आप बताएएano Direichte कितने का सिक्का है, एक रुपये का, कितने का, एक रुपया, ऐसे ही, ये देखें, ये वाला नोट है, ये कितने का है, सो रुपय का नोट, तो देखें, सो अंकों में लिखा हुआ है, यहां शब्दों में भी लिखा हुआ है, और इस तरफ देखेंगे तो, यहां हिंदी में और सिक्के पर उसकी कीमत लिखे हुई होती है लेकिन प्यारे बच्चों हमें ये पता होना चाहिए कि ये रुपईया और पैसा है क्या रुपई और पैसे भारत में मनी गिनने की अलग-अलग इकाईया है और दूसरे देशों में भी मनी गिनने की इकाईया हैं और उनको अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है लेकिन भारत में इसको रुपेया और पैसा बोलते हैं और रुपे को लिखने के लिए हम इस चिन का प्रियोग करते हैं जुलाई 2010 को भारत सरकार दुवारा रुपे के स्थान पर ये चिन स्विक्रित किया गया था लेकिन जनवरी 2012 से यह पर्चलन में आया है तो अब हम जब सवाल करेंगे तो रुपे के स्थान पर हम क्या लिखेंगे ये वाला चिन और हमें ये भी पता होना चाहिए कि जो ये एक रुपे या है इस एक रुपे में सो पैसे होते हैं कितने पैसे होते हैं? सो पैसे होते हैं अब सो पैसे पैसे तो हमारे पास सिको या नोट के रुप में नहीं होते तो इनको हम कैसे जानेंगे? इनको हम जानेंगे कि एक रुपे में पचास पैसे पचास-पचास पैसे के दो सिके होते हैं हाला कि ये पचास पैसे का सिक्का अभी पर्चलन में नहीं है पहले ये पर्चलन में थे तो पचास पैसे जमा पचास पैसे कितना बनेगा एक रूपे या एक रुपए में 100 पैसे होते हैं यानिकि एक रुपए में 50-50 के 2 सिक्के होते हैं और 25-25 पैसे के सिक्के एक रुपए में 4 होते हैं इनकि एक रुपए में 25 पैसे के 4 सिक्के होते हैं इन दोनों उधारनों से हमें पता चलता है कि एक रुपए में कितने पैसे होते हैं सो पैसे होते हैं और ये देखे ये पाँच रुपए है और यहाँ पर ये पाँच रुपए बराबर है एक एक के पाँच सिखे एक दो तीन चार पाँच यानि कि पांच रुपए में एक रुपए के कितने सिखे होंगे पांच सिखे होंगे ऐसे ही अगर यहां पर पांच रुपए हैं तो ये बराबर होगा दो रुपए, दो रुपए और एक रुपए के ये पाँच रुपए बराबर हैं, दो रुपए, दो रुपए और एक रुपए के अब ये देखिए, दस रुपए बराबर हैं, एक रुपए के कितने सिक्के एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस यानि कि दस रुपए में एक रुपए के दस सिक्के और दस रुपए में दो के कितने सिक्के होंगे यानि कि दस रुपए में दो, दो के पांच सिक्के, एक, दो, तीन, चार, पांच पांच रुपए के कितने सिक्के, दस रुपए बनाएंगे तो 5 रुपय के 2 सिक्के मिलकर 10 रुपय का नोट बनाएंगे अब ये देखिए 20 रुपय का नोट है तो 20 रुपय में मुझे ये बताओ 5 पाँच के कितने सिक्के आएंगे चलिए कोशिश करते हैं गिनते हैं 5 और 5 दस और ये 5 पंदरा और ये 20 बीस रुपय में 5 पाँच रुपय के कितने सिक्के होंगे चार सिक्के होंगे और अगर मैं बोलू कि 20 रुपय में 10 दस के कितने नोट होंगे तो बताइए 10 और ये 20 यानि कि 10 के 2 नोट अब हम जानते हैं 50 के नोट के बारे में 50 के नोट में 10 दस के कितने के नोट आएंगे कितने नोट आएंगे बताइए चले 10, 20, 30, 40, 50 तो कितने नोट आए 1, 2, 3, 4, 5 50 रुपय में 10 दस के 5 नोट अब मुझे ये बताइए कि 50 रुपय में 20, 20 के कितने नोट होंगे तो चले गिनते हैं 20 और 20, 40 और 50 पुरा करने के लिए ये 10 यानि कि दो 20 के नोट और एक 10 का नोट ये कितने का नोट है? 100 रुपय का कितने का? 100 रुपय का अब मुझे ये बताइए 100 रुपय में 50 के कितने नोट आएंगे? 50, 50 के कितने नोट आएंगे? मैं यहां रखती हूँ आप गिनते जाएए 50 और 50 से 100 यानि कि 50, 50 के 2 नोट 100 में 50, 50 के 2 नोट और मुझे ये बताइए कि 20, 20 के कितने नोट आएंगे? बताइए, कोशिश कीजिए चलिए गिनते हैं मेरे साथ गिनिए 20 20, 40 20, 60 20, 80 और ये 20, 100 देखते हैं कितने नोट हुए? 1, 2, 3, 4, 5 यानि कि 100 रुपे में 20, 20 के 5 नोट क्या आपको पता है 100 रुपे में 10, 10 के कितने नोट होंगे? चलिए अंदाजा लगाए और फिर मेरे साथ गिनिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नोट, दस 10, 10, 10 के 10, 100 में प्यारे बचों ये मेरे पास खेल मुद्रा है और इनकी सहायता से आज हमने जाना रुपे और पैसो के बारे में इस वीडियो में आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में हम जानेंगे रुपे को पैसों में कैसे बदलते हैं वीडियो को पूरा जरूर देखिए ताकि आपको अच्छी से समझ में आ जाए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले अगर आप चैनल पर फर्स टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तेंक यू